Hello friends, welcome back to our channel. इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि आप अपने kinemaster में जो encoding warning या फिर average IDR interval is too large की जो error आती है उसको किस तरह से सॉल्व कर सकते हो। जब encoding warning तब आती है तब वीडियो तो इंपोर्ट हो जाती है kinemaster में, बट जब हम उसको एडिट करते हैं तो किसी टाइम पर वो ट्रिम नहीं होती और किसी टाइम पर वो ट्रिम हो जाती है। किसी स्प्लिट फंक्शन अच्छे से वर्क नहीं करता या प्रीव्यू जो है उस वीडियो का अच्छे से नहीं शो करता है। तो इसका सॉल्यूशन देखते हैं इस वीडियो में। सबसे पहले हम लोग क्या है, kinemaster ओपन कर लेंगे और उस वीडियो को इसमें इंपोर्ट करेंगे। यहाँ पर मैं साइज सेलेक्ट कर लेता हूँ सिक्सटीन इस टू नाइन का, ठीक है। और मैं वो वाली वीडियो को इंपोर्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर स्क्रीन रिकॉर्डर में ये वाली वो फाइल है और यहाँ पर आप देख सकते हो कि encoding warning जो है यहाँ आ गई है। There is a problem with the way this video clip is encoded. This will not affect the quality when exporting और sharing, but it may cause problem when editing और प्रीव्यूइंग द प्रोजेक्ट और यूजिंग स्प्लिट और trim feature. Average IDR interval is too large. इसको क्या करो, ओके कर दो। तो ये कह रहा है कि editing के टाइम पर आपको दिक्कत होने वाली है, वीडियो तो इंपोर्ट हो जाएगी। तो इसको सबसे पहले हम लोग ओके करके इसको इंपोर्ट कर लेंगे, ठीक है। अब मैंने ये वीडियो इंपोर्ट कर ली है और मैं यहाँ पर क्लिक कर देता हूँ ओके पर। तो जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ, अब मैं इसको क्लिक करके यहाँ इस ट्रिम वाले फंक्शन पर क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हो कि मेरे पास में ये फोर ऑप्शंस चारों के चारों जो है अवेलेबल हैं। बट मैं एज इसको मूव करूँगा इधर राइट टू लेफ्ट, तो देखो यहाँ पर क्या है, ये जो ऑप्शंस हैं इनवैलिड हो गए हैं, यानी कि कहीं पर ये वीडियो ट्रिम हो सकती है और कहीं पर ये ट्रिम नहीं हो रही है। तो इसका सॉल्यूशन क्या है, इसका सॉल्यूशन जस्ट ये है कि आपने ये वीडियो इंपोर्ट कर ली है kinemaster में। अब इस वीडियो को आप डायरेक्टली एक्सपोर्ट कर लो। एक्सपोर्ट पर क्लिक करो और यहाँ पर मैं इसको H D seven twenty sixty frame rates पर एक्सपोर्ट कर लेता हूँ एट ए हाई क्वालिटी। आप जो है इसको कम ज़्यादा भी कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर एक्सपोर्ट पर क्लिक करता हूँ और वीडियो स्टार्ट हो गई है एक्सपोर्ट होना, ठीक है।
इसके बाद में हम क्या करेंगे, ये जो फाइल एक्सपोर्ट हो जाएगी उस न्यू एक्सपोर्ट फाइल को हम फिर से kinemaster में इंपोर्ट करेंगे और जो हमारी पुरानी वाली फाइल होगी उसको हम डिलीट कर देंगे। और अब जो है जब हम न्यू वाली न्यू वाली वीडियो को kinemaster में इंपोर्ट करके एडिट करेंगे तो वो प्रॉब्लम जो Encoding warning वाली error है वो फिर नहीं आएगी। सो फ्रेंड, जैसा कि आप देख सकते हो वीडियो बस एक्सपोर्ट होने ही वाली है और वीडियो जो है एक्सपोर्ट हो चुकी है। वन के नाम से जो वीडियो है वो एक्सपोर्ट हो चुकी है। अब हम इसको बैक करते हैं। बैक करने के बाद में ये मेरी जो है पुरानी वाली वीडियो है, इसको मैं क्या कर देता हूँ, डिलीट कर देता हूँ। इसको मैं बाद में मोबाइल के अंदर से भी डिलीट कर दूँगा। अब मैं फिर से मीडिया पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पर एक्सपोर्ट वाला जो फोल्डर है उस पर क्लिक करता हूँ और ये वाली जो फाइल है न्यू वन के नाम से, ये मेरी नई वाली फाइल है जो कि एक्सपोर्ट वाले ऑप्शन में आ गई है। ठीक है, इसको मैंने एक्सपोर्ट कर लिया है फिर से kinemaster में। अब मैं क्या करता हूँ, इसको सेलेक्ट करता हूँ और फिर से जो है ट्रिम वाले ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। अब मैं इसको राइट और लेफ़्ट मूव कर कर देखता हूँ। यहाँ पर आप जैसे कि देख सकते हो ये चारों ऑप्शंस जो है अवेलेबल हैं। पहले क्या हो रहा था, Encoding warning की वजह से ये चारों ऑप्शन अवेलेबल किसी जगह पर हो रहे थे, किसी जगह पर नहीं हो रहे थे। अब मैं इसको मूव करता हूँ और देखते हैं ये सारी जगह पर ऑप्शंस कहीं भी गायब नहीं होंगे। ये देखो, ठीक है, जैसा कि आप देख सकते हो किसी भी पॉइंट पर, वीडियो के किसी भी पॉइंट पर ये चारों के चारों ऑप्शंस जो है अवेलेबल हैं और कहीं पर भी गायब नहीं हो रहे हैं। इसका मतलब ये है कि अब जो है मैं अपनी वीडियो को, अब हम अपनी वीडियो को ईज़िली इसको एडिट और स्प्लिट ट्रिम कर पाएंगे। सो, इस वीडियो में यही आपको बताना था कि आपको Encoding warning से किस तरह से Encoding warning वाला जो सॉल्यूशन है वो किस तरह से सॉल्व होगा। वीडियो पसंद आया तो इसको Like करें और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड बेल आइकन को प्रेस कर लें जिससे कि आपको रेगुलर updates मिलते रहें। Thank you for watching this video.